Hey guys welcome back in new video guys कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। गाइस मेरा नाम है Shahruddin Khan और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Pharmacy wala।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Pharmacy wala को और करें अपने B Pharm and D Pharm का सपना साकार। डाउनलोड दिया नाउ.
तो आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं वही जो हमारी Pharmacognosy सेकंड चल रही थी B Pharm 5th semester में। तो यहाँ पे देखिए लास्ट वीडियो में हमने कवर करा था सिकमिक एसिड पाथवे। तो आपने इस पिछली वीडियो को जरूर से देख लेना और उससे पहले जो एक और लेक्चर था जिसमें हमने इंट्रो देखा था यूनिट का, उसको आप जरूर से देख लेना, लिंक ना आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी जो अदर सब्जेक्ट है इसके pharmacology, medicinal chemistry, industrial pharmacy, jurisprudence वगैरह, तो उनके भी लेक्चर चल रहे हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। प्लेलिस्ट के जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। आज जो है हम नेक्स्ट पाथवे को कवर करने वाले हैं वो है acetate pathway. तो यहाँ पर देखिए तीन पाथवे दे रखे हैं, shikimic acid pathway, acetate pathway and amino acid pathway. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है सिकमिक एसिड पाथवे और कई बार जो है acetate pathway भी आ जाता है। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ क्वेश्चन पेपर में। तो यहाँ पे देखिए एक बार जो है ना सेवन मार्क्स में ये आया था कि write a short note on mevalonic acid pathway. इसी को ना हम acetate pathway भी बोलते हैं और ये also known as mevalonic acid pathway. तो इसको हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। बाकी जो नोट्स यहाँ पे दे रखे हैं हैंड रिटन, आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं Pharmacy wala ऐप से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए बात करते हैं acetate pathway के बारे में। जैसे आपने पिछली वीडियो में देखा था सिकमिक एसिड पाथवे, वहाँ पे भी हमारे कई सारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट बनते थे। तो ऐसे ही यहाँ पर भी कई सारे मेटाबोलाइट बनते हैं जो कि हमारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट होते हैं। आपको पता ही होगा, जैसे कि आपने फर्स्ट जो लेक्चर देखा था उसमें हमने देखा था प्राइमरी मेटाबोलाइट क्या होते हैं, सेकेंडरी मेटाबोलाइट क्या होते हैं। तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट ऐसे मेटाबोलाइट जो कि पेड़ पौधों के द्वारा बनते हैं और वो उनके डिफेंस सिस्टम में काम करते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है वो हम ह्यूमन बीइंग ही उनका यूज़ करते हैं एज ए मेडिसिन या एज ए कोई थेरेपी या बोलते तो एज ए कॉस्मेटिक वो हम यूज़ करते हैं। तो इसी वजह से हम यहाँ पे कोगनोसी में पढ़ रहे हैं, मतलब कि सेकेंडरी मेटाबोलाइट को। ठीक है, तो स्टार्टिंग में आपने कैसे लिखना है कि acetate pathway is a metabolic pathway in plant by which secondary metabolite are synthesize. इसके द्वारा भी सेकेंडरी मेटाबोलाइट सिंथेसाइज किए जाते हैं। सेकेंडरी मेटाबोलाइट में कौन से, जैसे कि स्टीरोइड और टर्पिनोइड जो है वो इसी पाथवे से बनते हैं। अब बोलोगे कि ये स्टीरोइड और टर्पिनोइड्स क्या होते हैं, तो थोड़ा देखिए मैं आपको ना सिलेबस में ही दिखा दूं जो कि यहाँ सिलेबस में दे ही रखा है। जैसे कि यहाँ पे देखोगे ना यूनिट थर्ड में है टर्पिनोइड, इसके अंदर दे रखे हैं मेंथोल, सिट्रल और आर्टिमिसिनिन। तो ये प्लांट से ही हमको मिलते हैं। इसके आर्टिमिसिनिन जो होता है ना, ये हमारी एंटी मलेरियल ड्रग होती है। तो देखिए बन रही है प्लांट के द्वारा, ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट है, लेकिन हम उसको एज ए मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं, हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद है। ऐसी जो मेंथोल जो होती है, आपने इसको ज़रूर देखा होगा, जो बाम वगैरह जो होती है, ये ठंडा होता है, मतलब कि, मतलब कि ठंडा रहता है, तो ये जो ना पेन को ठीक करता है और थोड़ा कॉस्मेटिक वगैरह में भी आप इसका यूज़ करते हैं। ऐसे जो सिट्रल जो है वो एंटी माइक्रोबियल होता है। ठीक है, तो ये ना तीनों हमारे क्या है सेकेंडरी मेटाबोलाइट जो कि कहाँ से मिलते हैं, acetate pathway से मिलते हैं।
क्लियर हुआ इनकी मेडिसिनल वैल्यू। ऐसे ही जैसे कि यहाँ पे देखोगे स्टीरोइड दे रखे हैं, कार्डियक ग्लाइकोसाइड, ट्राई टर्पेनोइड दे रखे हैं, जिसकी लिक्योराइस है और डियोस्कोरिया है, डिजिटलिस है। तो डिजिटलिस सी एच एफ को ठीक करता है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर, लिक्योराइस खांसी, गले में खरांस वगैरह उसको ठीक करता है। ऐसे ही, ये डियोस्कोरिया जो है इसकी भी मेडिसिनल वैल्यू है। तो यहाँ पे जो हम पढ़ रहे हैं ना, इस सेकेंडरी मेटाबोलाइट को समझने के लिए, उनकी मेडिसिनल वैल्यू को समझने के लिए, उससे पहले हमने acetate pathway, shikimic acid pathway, amino acid pathway, इनको पढ़ना होता है, मतलब कि वो कहाँ से एक्चुअली में बनते हैं। तो आपको क्लियर हो गया कि acetate pathway से आपको स्टेरॉइड और टर्पिनोइड्स मिलेंगे। और आगे बात करते हैं कि ये जो हमारा पाथवे जो है acetate pathway है, इसको हम कई नेमों से जानते हैं, जैसे कि इसको हम acetate Mevalonate pathway बोलते हैं। टर्पिनोइड इससे हमको मिलते हैं तो इस वजह से इसको हम टर्पिनोइड पाथवे भी बोलते हैं। और टर्पिनोइड को ना हम आइसोपरनोइड भी कहते हैं, तो इसका जो नेम है वो आइसोपरनोइड पाथवे भी कहा जाता है। तो ये ना किसी भी नेम से पूछा जा सकता है कि मेवलोनिक एसिड पाथवे बताइए या acetate pathway बताइए या acetate Mevalonate pathway बताइए, तो आपने इनको ध्यान रखना है। क्लियर हो गया। बाकी बात करते हैं इसकी जो डिस्कवरी जो हुई थी ना वो 1950 में हुई थी, जब acetyl coenzyme A discover हो गया था। अब इसके डिस्कवरी के बाद ही क्यों ये पता चला, देखिए मैं आपको बता दूं कि इसकी जो स्टार्टिंग होती है, स्टार्टिंग का जो रिएक्टेंट या बोले तो रॉ मटेरियल जो होता है वो आपका एसिटाइल कोएंजाइम ए ही होता है। अब थोड़ा ना हम बेसिक मेटाबॉलिक पाथवे को देखते हैं कि एक्चुअली में कहाँ से स्टार्टिंग होती है आपकी acetate pathway की। तो यहाँ पे देखिए हमने ना सबसे जो फर्स्ट वीडियो थी इसकी, मतलब कि कोग्नोसी की, उसमें हमने देखा था कि जो प्लांट जो है वो सबसे पहले शुगर बनाते हैं, कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं, फिर उनकी ग्लाइकोलाइसिस और एच एम पी शंट के द्वारा ये जो है इंटरमीडिएट बनते हैं पीईपी यानी कि फॉस्फो इनोल पाइरुवेट और एरिथ्रोज फोर फॉस्फेट, जिससे हमारा सिकमिक एसिड, अ, मतलब कि स्टार्ट हो जाता उसका पाथवे वगैरह। ऐसे ही अगर हम आगे को देखें, ग्लाइकोलाइसिस से ना आपको पाइरुवेट मिलता है, पाइरुवेट से फिर टीसीए साइकिल स्टार्ट होती है, फिर आपका एसिटाइल कोएंजाइम ए बनता है और इसी से आपका मेवोलिनिक एसिड बनता है और लास्ट में जाके आपके स्टेरॉइड और आइसोप्रनोइड बनते हैं। मतलब कि जो एसिटाइल कोएंजाइम ए है जो कि आपका किससे बनता है, पाइरुवेट से बनता है। पाइरुवेट कहाँ से मिलता है, ग्लाइकोलाइसिस होने के बाद में, जो कि आपका कार्बोहाइड्रेट की जब ग्लाइकोलाइसिस होती है उससे बनता है। तो इस तरीके से इसका बेसिक मेटाबॉलिक पाथवे है। तो यही है स्टार्टिंग। अगर मैं आपको यहाँ पे, अ, लिखा हुआ दिखाऊं कि यहाँ पे जो है ना स्टार्टिंग का जो मटेरियल है, मॉलिक्यूल जो है वो एसिटाइल कोएंजाइम ए है, जो कि मिलता है आपको पाइरुवेट से, और पाइरुवेट जो है आपका एंड प्रोडक्ट होता है ग्लाइकोलाइसिस का। तो सारे जो पाथवे जो है ना ये एक दूसरे से कनेक्टेड है। क्लियर हो गया। तो आपने देखिए इसमें मतलब टॉपिक में पढ़ना क्या है कि आपके पास ना दो स्टार्टिंग के मटेरियल होंगे, मतलब कि रिएक्टेंट होंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि हमारे दो रिएक्टेंट हैं, ये दोनों रिएक्ट करेंगे, कई सारी सीरीज रिएक्शंस होंगी, मतलब कि लंबी लंबी रिएक्शन होंगी, और लास्ट में जाके ना आपको प्रोडक्ट मिलेगा। प्रोडक्ट कहने का मतलब है कि आपके सेकेंडरी मेटाबोलाइट यहाँ पे आपको मिलेंगे।
तो आपने स्टार्टिंग के मटेरियल और लास्ट में जो आपको प्रोडक्ट मिलेगा उनका जो नेम है वो जरूर से ध्यान रखना है। तो इसकी जो स्टार्टिंग होती है वो होती है एसिटाइल को एंजाइम ए से, ठीक है। उसके दो मॉलिक्यूल हमको चाहिए होते हैं, दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं। उसके बाद में हम बात करते हैं कि एंड प्रोडक्ट आपको क्या मिलेगा, आपको कौन से सेकेंडरी मेटाबोलाइट मिलेंगे। तो वहाँ पे है दो, I P P and D M A P P. इनकी फुल फॉर्म है, I P P का मतलब है आइसोपेंटेनिल पायरोफॉस्फेट, ऐसे ही D M P, D M A P P का मतलब है डाई मिथाइल एलाइल पायरोफॉस्फेट। तो इनको ना आप ऐसे याद रख सकते हैं जैसे कि कोई डी एम होता है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, ऐसे करके डी एम के नेम से याद रख लो, या ऐप में मेरे को डी एम करो, डी एम ऐप, है ना, इस तरीके से याद रख सकते हैं। I P P को आप फुल फॉर्म कोई भी बना सकते हो, इंडियन फार्माकोपिया करके, या बोले तो इंस्पेक्टर करके, कुछ भी इस तरीके से याद रख सकते हो। और यहाँ पे देखिए जैसे ही आपको ये दोनों प्रोडक्ट मिल जाएंगे I P P और डी एम ए पी पी, तो ये दोनों ही रिएक्ट करते हैं आपस में और एक लंबी चैन बनाते हैं और नए नए प्रोडक्ट बनाते हैं, जैसे कि टर्पिनोइड यही बनाते हैं, स्टीरोइड भी बनाते हैं, वोलेटाइल ऑयल भी बनाते हैं, और उनकी मेडिसिनल वैल्यू होती है हमारी बॉडी में, वो फार्माकोलॉजिकल एक्शन दिखाते हैं। जैसे कि मैंने सिंपल एग्जांपल में आपको इनको मेंथॉल, सिट्रल, आर्टेमिसिनिन और लिकोराइस वगैरह इनको मैंने यहाँ पे आपको बता दिया है। क्लियर हो गया। तो सिंपल अब आपने क्या करना है कि आपके पास यहाँ पे एक लंबी चैन होगी, मतलब कि स्टार्टिंग का मटेरियल होगा एसिटाइल को एंजाइम ए, और लास्ट में जाकर के आपके ये प्रोडक्ट बनेंगे D M A P P और I P P वगैरह। तो यही सीरीज आपने मतलब कि रिएक्शंस की स्टार्ट करनी होगी कि कैसे ये पूरी रिएक्शन होती है, कैसे प्रोडक्ट आपका बनता है और क्या ये पूरी कहानी है, और आपका ये टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले ना मैंने थ्योरी लिख रखी है जो कि सारी रिएक्शंस यहाँ पे हुई है ना स्टेप बाय स्टेप, इसकी यहाँ से स्टार्टिंग होती है और एंड जो है इसका यहाँ पर आकर के ख़त्म होता है। तो यही जो सारी कहानी है ना स्टेप बाय स्टेप मैंने यहाँ पे लिख रखी है। जैसे कि मैं आपको पढ़ के बताता हूँ कि स्टार्टिंग में ना आपके पास दो मॉलिक्यूल होंगे एसिटाइल कोएंजाइम ए के, एक ये है और एक ये है, दोनों जो है ना क्लेजन कंडेंसेशन रिएक्शन करते हैं और एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए बना लेते हैं। अब यही जो बात है ना मैंने वर्डों में यहाँ पे थ्योरेटिकल लिख दिया है कि first two molecule of acetyl coenzyme A form aceto acetyl coenzyme A through Claisen condensation. तो जो भी कहानी वहाँ पे हो रही है ना, मतलब कि रिएक्शंस में हो रही है, वही जो है यहाँ पे थ्योरी में लिखा हुआ है। आपने अगर रिएक्शन समझ में नहीं आ रही है ना कि कैसे कौन सी रिएक्शन हुई है, तो सिंपल आप यहाँ पे थ्योरी में पढ़ना और अपने एग्जाम में भी ऐसे ही लिखना होगा। थोड़ी बहुत आपने थ्योरी मतलब कि पेज भी तो भरने होंगे ना अगर सेवन मार्क्स में आता है तो। तो इस तरीके से पहले यहाँ पे थ्योरी लिखी हुई है, ठीक है। पर आपने थ्योरी को बिल्कुल रटना नहीं है, आपने ना कॉन्सेप्ट से चीज़ों को याद रखना है। तो यहाँ पे देखिए थ्योरी वैसे आप देख सकते हैं, अगर आपने लिखना हो तो यहाँ पे मैं पॉज कर लेना वीडियो को। तो स्टार्टिंग करते हैं हम यहाँ से कि आपका जो रिएक्टेंट है ना वो दो है एसिटाइल कोएंजाइम ए और दूसरा ही मॉलिक्यूल है एसिटाइल कोएंजाइम ए।
अब चीज़ों को ना थोड़ा समझते हैं कि आखिर ये क्या है एसिटाइल कोएंजाइम ए, ये कहाँ से आया, यानी कि बनने का जो तरीका था वो तो पायरुवेट से आया था ग्लाइकोलाइसिस की मदद से, लेकिन इसके स्ट्रक्चर आपने एग्जाम के टाइम पे कैसे ध्यान रखनी है। तो इसके जो स्ट्रक्चर है ना, आप एसिटिक एसिड से याद रखो। एसिटिक एसिड आपने पढ़ा होगा, उसका सिंपल फॉर्मूला होता है C H three C O O H. तो यहाँ पे जो एसिटिक एसिड है ना, जिसकी C H three C H three C double bond O O H, अब यहाँ पे सिंपल इसकी स्ट्रक्चर मैच करो, C H three C double bond O और यहाँ पे ओ एच को हटा करके यहाँ पे एस सी ओ ए यानी कि को एंजाइम ए यहाँ पे लगा हुआ है। अब ये को एंजाइम क्या होता है, देखिए यहाँ पे जो रिएक्शन होती है ना, ये ना एक एंजाइम की मदद से होती है, ठीक है। ठीक है, एंजाइम और को एंजाइम में बहुत अंतर है। एंजाइम यानी कि जो रिएक्शन को वहाँ पे कर रहा है, और को एंजाइम जो कि उस एंजाइम की एक्टिविटी को अफेक्ट कर रहा है, तो घटा देता है या बढ़ा देता है। क्लियर हुआ? तो एसिटाइल कोएंजाइम ए कहने का क्या मतलब है, आप ऐसे बोल सकते हैं active form of acetic acid या एक्टिव फॉर्म ऑफ Acetate. मतलब कि अगर को एंजाइम या को फैक्टर यहाँ पे जुड़ा पड़ा है एसिटिक एसिड में, तो ये जो है ना उसके एक्टिव फॉर्म है। तो जब आप दो एसिटाइल कोएंजाइम ए को दोनों को रिएक्ट करते हैं तो वहाँ पे ना क्लेसन कंडेंसेशन रिएक्शन की मदद से वो एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए बना लेते हैं, ठीक है। आगे मैं आपको रिएक्शन बताऊँ ना, उससे पहले ना मैं थोड़ी सी पुरानी चीज़ों को ना कनेक्ट करने की कोशिश करूँगा, और आपको ना एक चीज़ बहुत यहाँ पे, अ, मतलब कि रिकॉल करने में आसानी हो जाएगी कि आपने देखिए सिलेबस में देखना, फार्माकोलॉजी में ही जाना, आपकी यूनिट फर्स्ट में ना यहाँ पे एंटी हाइपर लिपिडेमिक ड्रग आपने पढ़ी होंगी। एंटी हाइपर लिपिडेमिक ड्रग आपने अगर कोलॉजी को कवर करा हो यूनिट फर्स्ट को, तो यहाँ पे ना चार पांच टाइप की होती थी, जैसे कि H M G coenzyme A reductase inhibitor, fibric acid derivative, bile acid sequestrant. तो हमने ना पहली वाली पे फोकस देना है, H M G coenzyme A reductase inhibitor. तो इसका जो मोड ऑफ एक्शन है ना वो यहीं से है। अभी थोड़ा ना आप देखो कनेक्ट करना, वेट करो थोड़ा दो चार मिनट का। तो देखिए स्टार्टिंग इसकी होती है एसिटाइल कोएंजाइम ए से ही। एसिटाइल कोएंजाइम ए से जो है यहाँ पे एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए बनता है। किसकी मदद से बनता है? Aceto acetyl coenzyme A thiolase enzyme की मदद से। तो यहाँ पे भी देखो यही तो हो रहा है, एसिटाइल कोएंजाइम ए है, फिर आपका एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए बन गया। अब फर्दर क्या होता है, यहाँ पे जो है इससे बनता है H M G coenzyme A, ठीक है। फिर बनता है आपको मेवलोनेट या बोले तो मेवलोनिक एसिड। तो आगे देखो कि यहाँ पे भी क्या हो रहा है, एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए से आपका H M G coenzyme A बन रहा है। फिर यहाँ पे क्या रिडक्शन होने के बाद में क्या बन रहा है, मेवलोनिक एसिड बन रहा है, ठीक है। उसके बाद में फर्दर यहाँ पे कई चीज़ें बन रही हैं और लास्ट में जाके यहाँ पे क्या बनता है, स्क्वेलिन बनता है। स्क्वेलिन यानी कि एक तरह का हमारा स्टेरॉइड होता है, यहाँ पे उससे कोलेस्ट्रॉल, एल्गो, एर्गोस्ट्रॉल वगैरह बनते हैं। तो स्क्वेलिन भी हमारा एंड में जाकर के बनेगा, क्योंकि वहाँ पे पूरी स्ट्रक्चर हमने नहीं बताई, लेकिन यहाँ पे देखिए स्क्वेलिन आपका लास्ट में जाके बनेगा। मतलब कि जो आपने एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग का जो मोड ऑफ एक्शन समझा था ना, वो यहाँ पे कनेक्टेड है थोड़ा, तो मैंने इसलिए बता दिया ताकि आपको याद दोबारा से मतलब कि अच्छी तरीके से रह सकें।
तो अब समझते हैं यहाँ पे रिएक्शन कैसे हुई है एसिटाइल कोएंजाइम ए में और दूसरे एसिटाइल कोएंजाइम ए में। यहाँ पे हो रहा है क्लेजन कंडेंसेशन। देखिए कंडेंसेशन मतलब क्या होता है, मतलब कि कंडेंस हो जाना, एक दूसरे में मिल जाना, आप ऐसे समझ सकते हैं। अब ये क्लेजन कंडेंसेशन एक स्पेशल टाइप की रिएक्शन होती है जो कि दो ऐसे कंपाउंड के बीच में होती है, तो कार्बोनिल कंपाउंड होते हैं। जैसे कि यहाँ पे C double bond O, C double bond O, यहाँ पे कार्बोनिल ग्रुप है। तो जब भी एक दूसरे से कंडेंस होते हैं तो यहाँ पे ये जो को फैक्टर जो लगा हुआ है को एंजाइम ए, ये एक यहाँ से रिमूव हो जाएगा। सिंपल देखो C H three C double bond O और एक हमने इसको रिमूव किया, बाकी C H two C double bond O S C O A यानी कि को एंजाइम एन। तो ये आपका बन गया एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए। और यहाँ पे देखिए जैसे ही हमारा एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए बनता है तो इसकी जो रिएक्शन है ना हम फर्दर उसी से कराते हैं एसिटाइल कोएंजाइम ए के तीसरे मॉलिक्यूल से, है ना। मैंने यहाँ पे plus acetyl coenzyme A ऐसे करके यहाँ पे दिखा रखा है। जैसे ही ये रिएक्शन होती है तो सिंपल इसी स्ट्रक्चर में आप एक और ये वाला ग्रुप ऐड कर दो, तो जैसे ही ऐड होगा ना आपका बनता है H M G coenzyme A. तो सेम वही आप ध्यान रखना जैसे कि आपने एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग में पढ़ा था। तो इसकी फुल फॉर्म होती है हमारी beta hydroxy beta methyl glutaryl coenzyme A. और इस रिएक्शन का जो नेम है ना वो हमारा एल्डोल रिएक्शन कहा जाता है। क्लियर हो गया। अब इसके बाद में देखिए यहाँ पे है रिडक्शन होता है। रिडक्शन कहने का मतलब क्या है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ऑक्सीजन को हटा करके हाइड्रोजन ऐड कर दो, उसी को हम रिडक्शन बोलते हैं, जो कि एक एंजाइम की मदद से होगा, जो कि आपका H M G coenzyme A reductase. तो सिंपली देखिए यहाँ पे हर एक के पास हाइड्रोजन है, सिंपल यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं है, यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं, यहाँ पे आपने हाइड्रोजन को ऐड कर देना है। देखो C O H C H two, C O H C H three C H two और C H two O H. यहाँ पे देखिए सी जो है, अब यहाँ पे हमने डबल बॉन्ड को हटाया और दो हाइड्रोजन ऐड कर दिए और को एंजाइम को भी हमने हटाया और यहाँ पे हाइड्रोक्साइड ग्रुप ऐड कर दिया। तो ये जो ना आपका मेवलोनिक एसिड कहा जाएगा। और यहाँ पे देखिए जैसे ही हमारा मेवलोनिक एसिड बन जाएगा तो उसके बाद होता है फॉस्फोराइलेशन। फॉस्फोराइलेशन का कहने का मतलब है कि एडिशन ऑफ फॉस्फेट ग्रुप। तो यहाँ पे ना दो फॉस्फेट ग्रुप ऐड होते हैं। तो सिंपल देखिए स्ट्रक्चर में कुछ भी चेंजिंग नहीं है, जहाँ पे हाइड्रोजन है ना ये लास्ट वाला, इसको यहाँ पे हटाया और हमने यहाँ पे दो फॉस्फेट ग्रुप यहाँ पे ऐड कर दिए। तो इसको हम बोलेंगे मेवलोनिक एसिड डाईफॉस्फेट या पायरोफॉस्फेट। देखिए आपने डाई का यूज़ कर लो या पायरो वर्ड का, पायरो प्रीफिक्स का यूज़ कर लो, तो दोनों एक ही बात है। मेवलोनिक एसिड पायरोफॉस्फेट कह लो या मेवलोनिक एसिड डाईफॉस्फेट कह लो। तो ये जो है आपका कब होता है, फॉस्फोराइलेशन के बाद ये बन जाता है। ठीक है, अब इसमें देखिए हम करेंगे डीकार्बोक्सिलेशन और यहाँ से हमारा वाटर रिमूव होगा। डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब होता है ना कि सी ओ टू का बाहर निकलना और यहाँ पे वाटर भी बाहर निकलेगा। तो सी ओ टू हमारा सी ओ टू।
इस तरीके से निकल जाएगा। वाटर हमारा एच ओ और एच यानी कि एच टू ओ इस तरीके से निकल जाएगा। बचा हमारा C H two C C H three C H two C H two O इस तरीके से। तो सी एच टू हमारा यहाँ पे है, तो जब इसकी वैलेंसी कम होगी तो इसको डबल बॉन्ड यहाँ पे बनाना पड़ेगा कार्बन के साथ में। तो कार्बन के साथ में इसने डबल बॉन्ड बनाया, बाकी सी एच थ्री हमारा इधर है, C H two, C H two O, P P यानी कि दोनों फॉस्फेट ग्रुप आपके यहाँ पर है। तो यहाँ पे सबसे पहला जो आपका जो प्रोडक्ट जो हमारा बनने वाला था I P P, यानी कि आप कैसे याद रखो इंडियन फार्माकोपिया करके या इंस्पेक्टर करके कैसे भी, तो I P P हमारा यहाँ पे बनता है। आपने इसको इस तरीके से स्ट्रक्चर में भी दिखा सकते हैं। इसकी C H two double bond, यहाँ पे आपका कार्बन है, यहाँ पे सी एच थ्री है जो कि ये वाला आपका सी एच थ्री है, बाकी यहाँ पे C H two, C H two और ओ पी पी। तो ये है ना आपका आइसोपायरोफॉस्फेट या बोले तो आइसोपेंटाइल पायरोफॉस्फेट कहा जाता है, ठीक है। आइसोपेंटाइल पायरोफॉस्फेट कहें या आइसोपेंटाइल डाइफॉस्फेट कहें, क्योंकि यहाँ पे भी दो फॉस्फेट ग्रुप हैं, ठीक है। तो ये देखोगे आप काउंट करोगे ना one two three four five, यहाँ पे ना फाइव कार्बन कंटेनिंग मॉलिक्यूल है। तो यहाँ पे जो वर्ड आ रहा है ना पेंटा, ये फाइव कार्बन की वजह से आ रहा है। और आइसो जो प्रीफिक्स जो यूज़ हो रहा है वो यहाँ पे लास्ट कार्बन, यहाँ पे जो आप कार्बन लास्ट सेकंड कार्बन पे आपका मिथाइल ग्रुप है ना, इस वजह से इसका यहाँ पे हम प्रीफिक्स यूज़ कर रहे हैं आइसो। तो ये ना फाइव कार्बन कंटेनिंग पहला मॉलिक्यूल हमारा बन गया I P P. अब उसके बाद देखिए होता है यहाँ पे होता है आइसोमराइजेशन। एक हमारा एंजाइम है आइसोमरेज एंजाइम, जो कि इसको ना दूसरे आइसोमर में कन्वर्ट कर देता है, जो कि इसका आइसोमर है D M A P P. मतलब कि दोनों की स्ट्रक्चर ना सेम ही है, बस इसमें ना थोड़ा बॉन्ड का इधर से उधर ये हो जाता है, मतलब कि आइसोमराइजेशन यहाँ पे हो जाता है। सिंपल ये जो डबल बॉन्ड है ना, इसको आप आगे शिफ्ट कर दो, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड रखो, यहाँ पे डबल बॉन्ड शिफ्ट कर दो, तो यहाँ पे आइसोमर इसका दूसरा बन जाएगा। इसकी सी एच थ्री, यहाँ पे पहले डबल बॉन्ड था वो हमने आगे शिफ्ट कर दिया, बाकी ये सारा कुछ सेम है। या आप स्ट्रक्चर में इस तरीके से दिखा दो, तो ये हमारा D M A P P कहा जाएगा। D M A P P का मतलब है डाई मिथाइल एलाइल पायरोफॉस्फेट। यहाँ पे देखिए डाई मिथाइल कहने का मतलब है कि यहाँ पे जो कार्बन है उसे दो मिथाइल ग्रुप अटैच है, और यहाँ पे जो कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है ना, इनके C C H two double bond, तो इसको हमने एलाइल भी बोलते हैं, एलाइल ग्रुप। तो डाई मिथाइल एलाइल पायरोफॉस्फेट यानी कि दो फॉस्फेट ग्रुप है, या बोलते तो डाई फॉस्फेट है। क्लियर हो गया। तो हमारे जो ना यहाँ पे लास्ट के प्रोडक्ट बन बन गए हैं दोनों, मतलब कि I P P and D M A P P. अब यही दोनों ना एक दूसरे के साथ में रिएक्ट करेंगे, मतलब कि एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे और एक न्यू मतलब कि आप बोल सकते हैं सेकेंडरी मेटाबोलाइट यहाँ पे बनने लगेंगे। तो ये भी फाइव, फाइव कार्बन का कंटेनिंग मॉलिक्यूल है, ये भी इसके अंदर भी फाइव कार्बन ही है। तो फाइव और फाइव कार्बन यानी कि दोनों मिलकर के टेन कार्बन का पहला एक हमारा सेकेंडरी मेटाबोलाइट बनाएंगे। तो सिंपल देखो यहाँ पे क्या है, ये आपका अभी था D M A P P. अब इसमें हमने एक और I P P add किया। I P P कहने का मतलब है यानी कि यही वाला मॉलिक्यूल हमने ऐड किया। जैसे यहाँ पे I P P add होता है तो यहाँ पे टेन कार्बन के एक हमारा मॉलिक्यूल बनता है, इंटरमीडिएट बनता है, जिसको हम सी टेन यूनिट बोलते हैं। इसका जो नेम है ना वो होता है जी पी पी, यानी कि गैनारिल पायरोफॉस्फेट। तो सिंपल कुछ नहीं है, जो ये स्ट्रक्चर थी ना ये वाली, इसी में आप एक और ग्रुप ऐड कर दो I P P का, तो स्ट्रक्चर आपकी कुछ इस तरीके से नजर आएगी। तो इसको ना हम बोलते हैं मोनोटर्पिनोइड, मतलब कि अगर टर्पीन आपने बनाने हैं तो उसमें कम से कम दस कार्बन होते हैं, जो कि दस कार्बन कैसे बनते हैं, पाँच कार्बन D M A P P से आते हैं और पाँच कार्बन I P P से आते हैं। दोनों मिलकर के आपके बनाते हैं मोनोटर्पिन। और कई सारे जब मोनोटर्पिन जुड़ जाते हैं तो डाइटर्पिन बनता है, ट्राइटर्पिन बनता है, टेट्राटर्पिन बनता है। ठीक है, तो सिंपल कुछ नहीं है, बार बार आप वन I P P जोड़ते जाओ, जिसकी अभी यहाँ पे दस, दस थे इसमें कार्बन, अब एक और I P P आपने जोड़ा, यहाँ पे पंद्रह कार्बन हो गए। जैसे ही पंद्रह कार्बन होंगे तो इसका नेम हो जाएगा फार्नेसिल पायरोफॉस्फेट, और इसको हम सेस्क्यूटर्पिन बोलते हैं। देखिए सेस्क्यूटर्पिन का जो ना क्वेश्चन जीपैट में आया था कि how much carbon contain in, how much carbon present in sesquiterpene, तो यहाँ पे पंद्रह ऑप्शन में था। तो यहाँ पे ना पंद्रह कार्बन का जो भी हमारे यहाँ पे मॉलिक्यूल बनता है ना उसको हम बोलते हैं सेस्क्यूटर्पिन। हमने एक और I P P अगर ऐड किया तो यहाँ पे हमारा बीस कार्बन कंटेनिंग मॉलिक्यूल बनेगा, जिसको हमने डाइटर्पेनोइड भी बोल सकते हैं। देखिए दस कार्बन वाला हमारा मोनोटर्पेनोइड था तो डबल हो गए यानी कि डाइटर्पेनोइड, अगर हमारे ट्रिपल हो गए यानी कि ट्राइटर्पेनोइड, अगर हमारे मतलब कि चालीस हो गए मतलब कि टेट्राटर्पेनोइड। ठीक है, तो ये जो है वही हमारे टर्पिनोइड हैं जो कि हमारे सिलेबस में दे रखे हैं, जिसकी आ, मैं आपको pharmacognosy में दिखा देता हूँ, जिसकी यहाँ पे आपका ट्राइटर्पेनोइड दे रखे हैं, ट्राइटर्पेनोइड जिसकी लिक्विराइस और ये हमारा डिजिटलिस वगैरह। तो ये सिंपल क्या है, इनकी मेडिसिनल वैल्यू होती है। ऐसे यहाँ पे देखोगे टर्पेनोइड, मेंथोल, सिट्रल, आर्टेमिसिन वगैरह, तो इनकी मेडिसिनल वैल्यू होती है। क्लियर हो गया। और यहाँ पे जो सी फिफ्टीन वाला जो था, मतलब कि फार्नेसिल, अगर हम इसको डबल कर दें डायरेक्टली तो उससे हमारा स्क्वेलिन बनता है, और यहाँ पे जो स्क्वेलिन है ना इसी से हमारे स्टेरॉइड वगैरह बनते हैं। तो इस तरीके से ना ये हमारे सारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट हैं जो कि किन से मिलकर बनते हैं, D M A P P से मिलकर बनते हैं और I P P से मिलकर बनते हैं। तो इस तरीके से जो है ना ये जो हमारा पाथवे जो होता है acetate pathway, तो इतने सारे स्टेरॉइड आपको, सॉरी सेकेंडरी मेटाबोलाइट आपको यहाँ पे मिलते हैं। बाकी इनकी जो थ्योरी है ना, देखिए बारी बारी से आप यहाँ पे पढ़ लेना, जिसकी मैं आपको दिखा देता हूँ, आप नोट भी कर सकते हैं। यहाँ पे इस तरीके से जो यहाँ पे सारी रिएक्शन हुई है ना उनकी थ्योरी यहाँ पे लिखी हुई है, आप वीडियो को पॉज करके यहाँ पे लिख सकते हैं। यहाँ पे इस तरीके से ख़त्म होता है कि लास्ट में आपको C fifteen, C twenty, C twenty five, C thirty, C forty इस तरीके से आपको यहाँ पे सेकेंडरी मेटाबोलाइट मिलते हैं। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे जो है ना आपका इस तरीके से acetate pathway कंप्लीट होता है। नेक्स्ट में हम देखेंगे अमीनो एसिड पाथवे। तो यहाँ पे देखिए लास्ट में एक और चीज़ बता दूं आपको कि यहाँ पे जो सिकिमिक एसिड पाथवे वो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि सेवन मार्क्स में टेन मार्क्स में दोनों में आ जाता है। Acetate pathway सेवन मार्क्स में आता है और बाकी जो अमीनो एसिड पाथवे है ना वो टू मार्क्स में ही मोस्टली आता है, क्योंकि छोटा सा है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसी को ही कवर करेंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट उसी वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day.